हलो दोस्तों नमस्कार आप लोग मेरे वीडियो में बहुत-बहुत स्वागत है आप लोग का आप लोग कमेंट कर रहे थे काफी कल एक मैंने वीडियो डाला था कि गुटका के बारे में डाला था कि आप घर पे बनाईए और खाईए जो मतलब बेधड़ा निसुलक और City आए और बिना कूई नुकसान का आप घर पि-बना सकते हैं यह कहीं पर भी रहते हैं आपका तो यह बन जाएगा तो कैसे क्या करना वतर क्या-क्यासिज होती है मैंद कर दहां तो यह जैसा कि आप देख रहे हैं देखिए ता सुपाड़ी सुपाड़ी होती है जहोग खा पका हुआ पान का पत्ता है ठीक है और इसमें कुछ मिलाया गया नहीं है इसमें कोई जर्दा वर्दा नहीं है ये मीठा पान जैसे होता है ये मीठा पान ये उसी का जो बुरादा वगरा गड़ी का और सौंफ वगरा वही है ठीक है आप इसको बड़े राम से देख सकते हैं तो करना के है आपको बस पांच-दस रुपे का सुपाडी खरीद लीजिए और उसमें आपको मिठा पान कर खाते हैं तो मिठा पान का समान आपको पता होगा कि मसाला जो आता है वो आप उसमें डाल सकते हैं गड़ी का बुरादा या फिले सौंफ वगरा ठीक है अगर जर्दा खाते हैं तो घर पे आप बना के खाएंगे जैसे कि इस तरीके से आप बना के खाएंगे तो यह सुपाडी मैं आपको बताता हूं कि 30 रुपे में मिल लाएगा आपको करीब करीब 50 ग्राम ठीक अभी महंगा हो गया इसलिए 30 रुपे 50 ग खाएंगे ही मानेंगे नहीं तो अब मैं आपको चलिए वहाँ पर लेकी चलता हूं फिर बताता हूं कैसे क्या करना होता है तो दोस्तों जितने लोग गुटका खाते हैं मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लिए उम्मत खाएगा यदि आप आदी हैं मतलब नसा करना ही हैं तो खाएए उसमें तो हम रोग भी ने सकते हैं आपको तो जैसा मैं आपको बताया हूं सुपाड़ी खरिद करके और जर्दा खरिद करके आप घर पे बना कर खा सकते हैं बड़ी सस्ता पड़ेगा जैसे कि आपको पता है कि कोई गुटका जो तीन रुपे मिलता था व कोई वो नहीं है खाते हैं लोग पान मसाला वगरा कल एक मैंने वीडियो ड़ा था उस पर आपका बहुत अच्छा प्यार मिला है इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका और नहीं देखा आपने की जीरो रुपे में कैसे बनाते हैं गुटका तो मैंने उस वीडियो को बनाया था आप कल जा करके देख लिए मेरे चैनल पर ठीक है और आपका बहुत अच्छा प्यार है कि इस चैनल को आप सस्क्राइब करते हैं मैं अच्छ नहीं नहीं जान करिया आपको देता रहता हूं तो बस एक छोड़ा सी इंफ्रमेशन था मैंने का कि चलो यार बता द कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताएगा कि आपको या आइडिया कैसे लगा अगर इसके बारे में कुछ और जानना है तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा थैंक्यू